सबसे पहले आज बात करेंगे राहुल गांधी के नेता प्रतिपक्ष बनने की, साथ ही साथ आपको बताएंगे कि चंद्रशेखर आज़ाद किसका साथ देने वाले हैं और ये भी जानिए कि कैसे जय श्री राम के उद्घोष को जय अवधेश से काउंटर किया गया। नमस्कार, मैं हूं रजत सिंह और आप देख रहे हैं Aaj Ka UP. पहले बात करते हैं राहुल गांधी की। जी हां, आज राहुल गांधी ने बतौर लोकसभा सदस्य शपथ ली और इस शपथ के वक्त अपने साथ संविधान की किताब लेकर आए। हालांकि इससे बड़ी खबर यह है कि अब राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष होंगे। जी हां, वो विपक्ष के नेता के तौर पर सदन में बैठेंगे और वो पहली बार ऐसा है जब कोई ऐसा पद ले रहे हैं। इससे पहले वो सिर्फ congress के अध्यक्ष रहे या सांसद रहे, वो मंत्री नहीं बने या नेता प्रतिपक्ष नहीं बने हैं। पहली बार ऐसा हो रहा है जब वो नेता प्रतिपक्ष बनने जा रहे हैं। इसकी जानकारी खुद congress के महासचिव के सी वेणुगोपाल ने दी। उन्होंने कहा कि ये लेटर लिखा जा चुका है प्रोटम स्पीकर को कि राहुल गांधी ही नेता प्रतिपक्ष होंगे। आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष को भी एक तरीके से कैबिनेट मंत्री जैसा ही, एक समझिए कैबिनेट मंत्री का ही दर्जा मिलता है, उसका अपना एक आ, ऑफिस होता है, उसको प्रोटोकॉल मिलता है। तो कुल मिलाकर एक बड़ा रुतबा होता है और साथ ही साथ वो सीधे सवाल जवाब कर सकता है देश के प्रधानमंत्री से, यानी कि नेता सदन से। नेता सदन खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होंगे। तो ऐसे में राहुल गांधी बनाम नरेंद्र मोदी की फाइट आपको अब लोकसभा में लगातार देखने को मिलेगी। इससे पहले लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष अधीर रंजन चौधरी थे जो अपना चुनाव हार गए। तो ऐसे में अब राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष बनेंगे, इस पर मुहर लग गई है। हालांकि एक दिलचस्प बात यह है कि उत्तर प्रदेश से देश के प्रधानमंत्री भी आते हैं, देश के रक्षा मंत्री भी आते हैं और अब नेता प्रतिपक्ष भी आते हैं। उत्तर प्रदेश का पक्ष लोकसभा में काफी मजबूत नजर आ रहा है। अब आते हैं दिन की दूसरी खबर पर। दूसरी खबर जुड़ी हुई है स्पीकर के चुनाव को लेकर। जी हां, एक तरफ एनडीए ने ओम बिरला को, जो कि इससे पहले स्पीकर रह चुके हैं लोकसभा के, उनको अपना प्रत्याशी बनाया है, जबकि इंडिया गठबंधन ने congress के 8 बार के सांसद कोडिकुन्निल सुरेश यानी के सुरेश को प्रत्याशी बनाया। जी हां, पहले इस बात की कोशिश की जा रही थी कि सर्वसम्मति से लोकसभा स्पीकर चुने जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दरअसल इसको लेकर लगातार सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच बातचीत हो रही थी। राजनाथ सिंह और किरण रिजिजू आप कई नेताओं से मुलाकात करके बात कर रहे थे। माना जा रहा था कि विपक्ष जो है वो डिप्टी स्पीकर का पद चाह रहा था और अगर ऐसा होता तो डिप्टी स्पीकर का पद विपक्ष के पास होता और स्पीकर का पद सत्ता पक्ष के पास होता। लेकिन विपक्ष का आरोप यह है कि सत्ता पक्ष डिप्टी स्पीकर का पद देना नहीं चाह रहा था। ऐसे में अब वो स्पीकर के पद पर भी चुनाव कराएंगे और जब चुनाव होगा तो सवाल ये होगा कि आखिर जो एक एक सांसद हैं या निर्दलीय सांसद हैं वो किसका साथ देंगे। सोर्सेस की माने तो उत्तर प्रदेश के आजाद समाज पार्टी के चंद्रशेखर बीजेपी का साथ दे सकते हैं, ऐसा सूत्र कह रहे हैं। अगर वो ऐसा करते हैं तो अपने आप में एक बड़ी बात होगी, क्योंकि के सुरेश दलित समुदाय से आते हैं।
और अगर चंद्रशेखर बीजेपी का साथ देते हैं तो उसको लेकर उत्तर प्रदेश में राजनीति भी खूब होगी। अब देखने वाली बात यह है कि आखिर आजाद समाज पार्टी के इकलौते सांसद और भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आज़ाद लोकसभा स्पीकर के चुनाव में किसका साथ देते नजर आते हैं और किस पक्ष में खड़े नजर आते हैं, इस पर सबकी निगाह बनी हुई है। अब आते हैं दिन की तीसरी खबर पर। दरअसल लोकसभा की चर्चा इसलिए भी रही क्योंकि आज शपथ ग्रहण हो रहा था और उत्तर प्रदेश के सभी लोकसभा सांसदों ने शपथ लिया और कुछ टकराव भी देखने को मिले। एक टकराव जब छत्रपाल गंगवार, जो कि बरेली से सांसद हैं, वो पहुंचे तो उन्होंने नारा लगाया हिंदू राष्ट्र जिंदाबाद, जिसको लेकर आपत्ति जताई गई। उसके बाद अरुण गोविल भी शपथ लेने पहुंचे थे। अरुण गोविल जो कि मेरठ से जीतकर पहुंचे हैं, जब वो शपथ लेने पहुंचे तो उन्होंने जय श्री राम का उद्घोष किया और इस उद्घोष को काउंटर किया समाजवादी पार्टी के धर्मेंद्र यादव ने। उन्होंने कहा जय अवधेश। अवधेश प्रसाद जो कि अयोध्या से चुनाव जीतकर आए हैं, वो सामने खड़े हो गए, उन्होंने हाथ जोड़ लिया और उनके नाम के उद्घोष होने लगा। तो कुल मिलाकर ऐसा ही कुछ माहौल दिखता रहा। जरा आप ये दोनों वीडियो देखिए, कैसे जय हिंदू राष्ट्र की बात कही गई, जैसे श्री राम की बात कही गई और कैसे जय अवधेश कहा गया।
जय हिंदू राष्ट्र, जय भारत।
जय श्री राम, जय भारत।
इसके अलावा आज Akhilesh Yadav ने भी शपथ ली, उसके दृश्य भी आप देख सकते हैं। डिंपल यादव ने भी शपथ ग्रहण किया। कुल मिलाकर आज तमाम लोकसभा के जो सदस्य हैं उन्होंने शपथ ले ली है और अब लोकसभा में फिर से कार्रवाई शुरू होगी। आपको बहस, बातचीत और इसी तरीके का माहौल देखने को मिलेगा, जैसा कि आज आपको लोकसभा के इस पूरे शपथ ग्रहण समारोह के दौरान देखने को मिला है। फिलहाल आज के यूपी में इतना ही। देखते रहिए UP Tak. नमस्कार।